आज हम क्लास 7 की में एक्सराइज 1.2 को स्टार्ट करते हैं इसके सम नबर वन में A is equal to 4,5 and B is equal to 4,6,8,9 हमें union करती हैं तो A union B जो है start करते हैं A is equal to 4,5 उसके बार union की sample देंगे जो B है तो B की value होने है जो set के अदर नहीं है वो हमने लिखें अब union के अदर क्या होता है कि दोनों sets में जो elements होते हैं A और B का या B या C है जो सवाल के अदर values हों उसमें दोनों के number को जो है तर्ती बनाकर इसमें लिखा जाता है जैसे हम इन दोनों member में सबसे चोटा member है 4 उसके बाद 5 उसके बाद 6 उसके बाद 8,9 तो अब इसमें यहीं तर्ती बनाकर हम लिखते हैं यूनियम A यूनियम B जो है वो बरावर है 4,5,6,8,9 के इसके बाद number 2 में के अंदर एक है A is equal to 2,4,6,8,10 and B is equal to 0,1,2,3,4,5,6,7,9,10 अब A is equal to A के member लिखते हैं जो सावाद के अंदर है 2,4,6,8,10 unit के सेंबल दी उसके बाद B के member हमें लिखे अब इन दोनों members की हम तर्थि बनाके लिखेंगे इन दोनों members के लिखेंगे सबसे छोटा number जो है वो 0 है उसके बाद फिर बाद फिर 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 तूर,5,6,7 इसके अंदर 8 दी है वो हमने 8 कर दिया 9 फिर 10 तो यह A union B जो बरादर हो बादर 0,1,4,5,6,7,8,9,10 अब यह देखिए यूनियम में हम निसीखा के हम तर्टी दोनों मेंबर से दोनों सेट के हैं तो मेंबर होते हैं उसकी तर्टी बनाकर हम लिखते हैं तो आप इसी तरह में से नमबर 3 जो समझे जिसकी वैल्यू है A is equal to 012345 and B is equal to 2468 एंटर नमबर 4 जो सम है उसकी वैल्यू है A is equal to 3, 5, 7, 11, 13 and B is equal to 3, 6, 9, 12, 15, 18 इन दोनों जो सम्स हैं इन दोनों को आप हमद करें इसकी assignment बनाएं और उस पर फियर कॉप्य पे लिखें नमबर 2 जो है वो कुछ सख को देखते हैं if D is equal to 246 and E is equal to 1356 and F is equal to 136, 9, 10 find then find D union E union F तो यहनी आप देखें इसमें हमने दो सेट्स की आप जो यूनिन की थी अब इसमें आप त्री सेट्स की हम यूनिन करेंगे हैं तो सबसे पहले स्टार्टिंग में D union E की लिए यूनिन निकालते हैं तो जैसे इस तरीके में में सीखा तो इसमें पहले D के मेंबर लिखें और E के में लिखें तो हमने इसमें यादि D union E जो बराब लगे 123456 के अब D union E सब्सक्राइब हो गया उसके बाद हम उसकी के आप साथ D union E के आप साथ यूनिन करेंगे तो उनने लिखा D union E प्रेकें ने रखा यूनिन F अब D union E के पहले हमने आप साथ जो ने बालू करके रखा था वो लिखा 123456 इसके पाद union F है तो F की value हमने लिखी जो हमें question में दी गई थी 136910 अब D union E के आउसर को यूनिन F के साथ करना है तो इन दोनों 6 की भगें हम जो यह तर्थी बनाकर मैंबस की हम लिखेंगे सबसे पहले 123456910 तो इसी तरीपे से आप question number 3 जो है जिसकी value है if A is equal to 123 and B is equal to null 7 and C is equal to 2,3 then find A union B union C and A union B union C तो सबसे पहले आप है एक जो सम है जिसकी पहली पहले पहले सम में A union B union C तो आप पहले ब्रैकेट वाले A union B को solve करेंगे उसका जो आंसर आया उसके आसर के साथ आ यूनिन C को हल करेंगे तो आप यह एकसाइटर हो जाएगी उसके पास पर दूसरा जो सम्हें हमारा उसमें देखें A union B union C तो पहले आप ब्रैकेट वाले B union C को solve करेंगे जो उसका आंसर आजाए उसको A के साथ जुनित करें तो इस साइट आप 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 आजाएगा तो यह था आज का लेक्टर हमारा इंशाग्ला बबार नहीं लेक्टर के साथ आजन होगे तब तक नहीं जा हुआ